मेरे पहरे देश्वासियों, नमस्ता, आज मन की बात का सोवा एपिसोड है मुझे आप सब की हजारों चिठिया मिली हैं, लाखों संदेश मिले हैं और मैंने कोशिश की हैं कि जादा से जादा चीठियों को पढ़ पाऊं, देख पाऊं, संदेशों को जरा समझने की कोशिश करूं आपके पत्र पढ़ते हुए कई बार मैं भावुक हुआ, भावनाओं से भर गया, भावनाओं में बह गया और खुद को फिर सभाल भी लिया आपने मुझे मन की बात के सौवे एपिसोड पर बधाई दी है, लेकिन मैं सच्चे दिल से कहता हूँ, दरसल बधाई के पात्र तो आप सभी मन की बात के स्रोता है, हमारे देश्वासी है मन की बात कोटी-कोटी भारतियों के मन की बात है, उनकी भावनाओं का प्रगटी करण है साथियों, तीन अक्तूबर दोहजार चौदा विजया दस्मी का वो परव था, और हम सब ने मिल कर विजया दस्मी के दिन मन की बात की यातरा शुरू की थी विजया दस्मी यानि बुराई पर अच्छाई की जीत का परव मन की बात भी देश्वासियों की अच्छाईयों का सकारात्मक्ता का एक अनोखा परव बन गया है एक ऐसा परव जो हर महिने आता है, जिसका इंतजार हम सभी को होता है हम इसमें positivity को celebrate करते हैं, हम इसमें people's participation को भी celebrate करते हैं कई बार यकिन नहीं होता कि मन की बात को इतने महिने और इतने साल गुजर गए हर एपिसोड अपने आप में खास रहा, हर बार नए उधारणों की नविन्ता, हर बार देश वासियों की नई सभलताओं का विस्तार मन की बात में पूरे देश के कौने कौने से लोग जुड़े, हर आयू वर्ग के लोग जुड़े बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की बात हो, स्वच्च भारत आंदोलन हो, खादी के पती प्रेम हो, या प्रकुरती की बात मन की बात, जिस विसाई से जुड़ा, वो जन आंदोलन बन गया, और आप लोगों ने बना दिया जब मैंने ततकानीन अमेरिकी राश्पती बराक उबामा के साथ साज्या मन की बात की थी, तो इसकी चर्चा पूरे विश्व में हुई थी साथ्यों, मन की बात, मेरे लिए तो दूसरों के गुणों की पूजा करने की तरही रहा है मेरे एक मारदर्शक थे, स्री लक्ष्मन राव जी इनामधार, हम उनको वकिल साब कहा करते थे वो हमेशा कहते थे, कि हमें दूसरों के गुणों की पूजा करने चाहिए सामने कोई भी हो आपके साथ का हो आपका विरोधी हो हमें उसके अच्छे गुणों को जानने का उनसे सीखने का प्रयास करना चाहिए उनकी इस बात ने मुझे हमेशा प्रेणा दिये है मन की बात दूसरों के गुणों से सीखने का बहुत बड़ा माध्यम बन गई है मेरे प्यारे देश्वास्यों इस कारक्रम ने मुझे कभी भी आपसे दूर नहीं होने दिया मुझे आध है ज़्ञ में गुझरात का मुख्यमंत्री था तो वहां सामाने जन से मिलना, जुलना स्वाभाव गड़ुप से हो ही जाता था मुख्यमंत्री का कामकाज और कारकाज ऐसा ही होता है मिलने जुलने के अवसर भहुत मिलते रहते हैं लेकिन 2014 में दिल्ली आने के बाद मैंने पाया कि हां का जीवन तो बहुत ही अलग है कामका स्वरूपलक, दाईतवालक, स्थितियां, परिस्थितियों के बंधन, सुरक्षा का तामजाम, समय की सीमा शुरुवाती दिनों में कुछ अलग महसूस कर रहा था खाली-खाली सा महसूस कर रहा था पचासो साल पहले मैंने अपना घर इसले नहीं छोड़ा था संपर्ग ही मुश्किल हो जाएगा जो देश्वासी मेरा सब कुछ है मैं उनसे ही कट करके जी नहीं सकता था मन की बात ने मुझे इस चुनोती का समाधान दिया सामान ने मानवी से जुणने का रास्ता दिया पदभार और प्रोटोकॉल व्यवस्था तक ही सिमित रहा और जनभाव कोटी कोटी जनों के साथ मेरे भाव विश्व का अटूट अंग बन गया हर महिने मैं देश के लोगों के हजारों संदेशों को पढ़ता हूँ हर महिने मैं देश वाश्यों के एक से एक अध्भुत स्वरूप के दर्शन करता हूँ मैं देश वाश्यों के तब त्याक की पराकास्ठा को देखता हूँ महसूस करता हूँ मुझे लगता ही नहीं है कि मैं आपसे थोड़ा भी दूर हूँ मेरे लिए मन की बात ये एक कारिकम नहीं है मेरे लिए एक आस्ता, पूजा, व्रत है जैसे लोग इश्वर की पूजा करने जाते हैं तो प्रसाद की थाल लाते हैं मेरे लिए मन की बात इश्वर रुपी जनता जनार्दन की चरणों में प्रसाद की थाल की तरह है मन की बात मेरे मन की अध्यत्मिक यात्रा बन गया है मन की बात स्वा से समस्ट्री की यात्रा है मन की बात अहम से वयम की यात्रा है यह तो मैं नहीं तुँ ही इसकी समस्कार साधना है अब कलपना करिए मेरा कोई देशवासी 40-40 साल से निर्जन पहडी और बंजर जमीन पर पैड लगा रहा है कितने ही लोग 30-30 साल से जल सवरक्षन के लिए बावनियां और तालाब बना रहे हैं उसकी साफसफाई कर रहे हैं कोई 25-30 साल से निर्धन बच्चों को पढ़ा रहा है कोई गरीबों की इलाज में मदद कर रहा है कितनी ही बार मन की भात में इनका जिक्र करते हुए मैं भावुक हो गया हूँ आकाश्वानी के साथ्यों को कितनी ही बार इसे फिर से रिकॉर्ड करना पड़ा है आज पिछला कितना ही कुछ आखों के सामने आये जा रहा है देश्वास्यों के इन प्रयासों ने मुझे लगातार खुद को खपाने की प्रेणा दी है साथ्यों मन की बात में जिन लोगों का हम जिक्र करते हैं वे सब हमारे हिरोज हैं जिनों ने इस कारकम को जिवन्त बनाया है आज जब हम सोवे एपिसोड के पड़ाव पर पहुँचे हैं तो मेरी ये भी इच्छा है कि हम एक बार फिर इन सारे हिरोज के पास जाकर उनकी आत्रा के बारे में जाने आज हम कुछ साथ्यों से बात भी करने की कोशिश करेंगे मेरे साथ जूड रहे हैं हर्याना के बाई सुनिल जगलान जी सुनिल जगलान जी का मेरे मन पर इतना प्रभाव इसलिए पढ़ा क्योंकि हरियाना में जेंडर रेश्यो पर काफी चर्चा होती थी और मैंने भी बेटी बचाओं बेटी पढ़ाओं का भियान हरियाना से ही शुरू किया था और इसी बीच जब सुनिल जी के सेलफी विद डॉटर केम्पेन पर मेरी नजर पढ़ी तो मुझे बहुत अच्छा लगा मैंने भी उनसे सिखा और इसे मन की बात में सामिल किया देखते ही देखते सेलफी विद डॉटर एक ग्लोबल केम्पेन में बदर गया और इसमें मुद्दा सेलफी नहीं थी टेकनोलोजी नहीं थी इसमें डॉटर को बेटी को प्रमुकता दी गई थी जीवन में बेटी का स्थान कितना बड़ा होता है इस अभियान से यह भी प्रगट हुआ ऐसे ही अनेकों प्रहासों का प्रणाव है कि आज हरियान में जेंडर रेश्यों में सुधार आया है आईए आज सुनिल जी से ही कुछ गप मार लेते हैं नमस्कार सुनिल जी नमस्कार सर्व मेरी कुशी बहुत बढ़ गई है सर आपकी आवाद सुनकर सुनिल जी सेलफी विद डॉटर हर किसी को याद है अब जब इसकी फिर चर्चा हो रही है तो आपको कैसा लग रहा है सदानमंत्री जी ये असल में आपने जो हमारे प्रदेश हरियाना से पानिपत की चोथी लड़ाई बेटियों के चेहरे पे मुस्कराट लाने के लिए शुरू की थी जिसे आपके नेतरतों में पूरे देश ने जीतने की कोशिस की है तो वाकिए ये मेरे लिए और हर बेटी के पिता और बेटियों को चाहने बpower के लिए बहुत बड़ी बाथ है कंई-डीकित रही है की मेरी वेटिया नंधनी और याची का है के सैवन्त क्लास क्लास में पड़ रही है और आपकी बड़ी परसंचत हैं आपकी उन्होंने आपके लिएा ठेंक प्षारा अशिरबात दीजिए बहुत बहुत शुक्रिया जी आपकी वज़े से देश की बेटियों के चेहरे पर लगातार मुस्कान बढ़ रही है बहुत बहुत धन्यवाद सुनेल जी शुक्रिया साथियो मुझे इस बात का भहुत संतोस है कि मन की बात में हमने देश की नारी शक्ति की सेंकडो प्रेणादाई गाथाओं का जिक्र किया है चाहे हमारी सेना हो या फिर खेल जगत हो मैंने जब भी महलाओं की उपलब्दियों पर बात की है उसकी खूब प्रसंसा हुई है जैसे हमने चटिस गड़ के देवर गाओं की महलाओं की चर्चा की थी ये महलाएं स्वयम सहाईता समों के जरिये गाओं के चोराहों सडकों और मंदीरों की सभाई के लिए अभ्यान चलाती है ऐसे ही तमिल नाडु की वो आदिवसी महलाएं जिनों ने हजारों इको फ्रेंडी टेरा कोटा कप्स निर्याद किये उनसे भी देश्टे खूब प्रेना ली तमिल नाडु में ही बीस हजार महलाओं ने साथ आकर बेल लोर में नाग नदी को पुनरजी विद किया था ऐसे कितने ही अभ्यानों को हमारी नारी शक्ति ने नेत्रुत दिया है और मन की बात उनके प्रयासों को सामने लाने का मंच बना है साथियों अब हमारे साथ फोन लाइन पर एक और सज्जन मौजूद है इनका नाम है मंजूर एहमद मन की बात में जम्मू कश्मीर की पैंसिल स्लेट्स के बारे में बताते हुए मंजूर एहमद जी का जिक्र हुआ था मंजूर जी कैसे हैं आप मन की बात के इस सौवे एपिसोड में आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अजा ये पैंसिल स्लेट्स वाला काम कैसा चल रहा है कितने लोगों को रोजगार मिलता होगा अभी मेरे पास 200 प्लस है अरे वाँ मुझे बहुत खुशी हुई जी सर अभी एक दो महीने में इसको एक्सपांट कर रहा हूं कि और 200 लोगों को रोजगार बढ़ जाएगा सर वाँ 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 देखिये मंजूर जी जी सर बुझे बराबर याद है और उस दिन आपने उसके लिए होती थी वो भी आप कह रहे थे लेकिन अब तो पहचान भी बन गई और 200 से जादा लोगों को रोजगार दे रहे हैं जी सर और नया एक्सपांशन करके और 200 लोगों को रोजगार दे रहे हैं यह तो बहुत खुशी की ख़बर दी आपने एवन सर यहां पे जो बहुत से आड़ रहे हैं अपने पास सर अभी में आगे एक दो महीने में और एकस्पेंट करके और दो डाए सो दो चार गाओं में जितने भी लड़के लड़के हैं इसमें एड़्यस हो सकता है उनका भी रोजी रोटी चल सकता है सर देखिए मंजूर जी वोकल फॉर लोक कामना है दन्यवाद वेया दन्यवाद सेर साथियों हमारे देश में ऐसे कितने ही प्रतिभाशाली लोग हैं जो अपनी मेहनत के बर्बुते ही सफरता के सीखर तक पहुंचे हैं मुझे आद है विशागा पत्नम के बैंकट मुल्ली प्रसाजी ने एक आत्म निर्भर भारत चार्ट शेर किया था उन्होंने बताया था कि वो कैसे जादा से जादा भारतिय प्रोडक्स ही इस्तिमाल करेंगे जब बेतिया के प्रमोज जी ने LED बल्ग बनाने की छोटी यूनिट लगाई या घट मुक्तेश्वर के संतोज जी ने मैट्स बनाने का काम किया मन की बात ह ही उनके उत्पादों को सब के सामने लाने का माध्यम बना हमने मेकिन इंडिया के अनेक उदारोलों से लेकर स्पेस टार्ट अप्स तक की चर्चा मन की बात में की है साथियों आपको याद होगा कुछ एपिसोड पहले मैंने मनिपूर की बहन विजय शान्ती देवी जी का भी जिक्र किया था विजय शान्ती जी कमल के रेशों से कपड़े बनाती हैं मन की बात में उनके इस अनोखे एको फ्रेंडी आइडिया की बात हुई तो उनका काम और पॉपिलर हो गया आज विजय शान्ती जी फोन पर हमारे साथ है नमस्ते विजय शान्ती जी अब यू? Sir, I am fine And how is your work going on? Sir, I am still working along with my 30 women In such a short period you have reached 30 persons team? Yes sir, this year also more expand with 100 women in my area So your target is 100 women? Yes, 100 women And now people are familiar with this lotus stem fiber? Yes sir, everyone know from Mankiwad program all over India So now it is very popular? Yes sir, from Prime Minister Mankiwad program Everyone knows about the lotus fiber So now you got the market also? Yes sir, I have got a market from USA also They want to buy in bulk in large quantities But I want to give from this year to spend the US also So now you are exporter? Yes sir, from this year I export our product made in India Lotus fiber So when I say vocal for local And now local for global Yes sir, I want to reach my product all over the globe of world So congratulations and wish you best luck Thank you sir Thank you, thank you Vijayaswanty Thank you sir अईस्ते भूद्स अउस्ते लेकर जागरूता बढ़ाने की शुरूआदी तो मन की बात सही की थी हमने एक और मुहिम शुरू की थी कि हम गरीब छोटे दुकानदारों से मोलभाव नहीं करेंगे जगड़ा नहीं करेंगे जब हर गर तिरंगा मुहिम शुरू हुई तब भी मन की बात ने देश वास्यों को इस संकल्प से जोडने में खूब भूमी का निभाई ऐसे हर उधारन समाज में बढ़नाव का कारण बने है समाज को प्रेजित करने का ऐसे ही बिड़ा प्रदीप स्वांगवान जी ने भी उठा रखा है मन की बात में हमने प्रदीप स्वांगवान जी किये हिलिंग हिमालायाज अभियान की चर्चा की थी वो फोन लाइन पर हमारे साथ है प्रदीप जी नमस्कार सर जैहिंद कैसे हैं आप सर बहुत बढ़िया आपके आवाद सुनके और भी अच्छी आपने हिमालाय को हील करने को सोची अजी सर अभियान भी चलाया आज कला आपका कैमपेंग कैसे चल रहा है सर बहुत अच्छा चल रहा है 2020 से ऐसास मानिए कि जितना काम हम पाँ साल में करते हैं अब वो एक साल में हो जाता है हाँ जी हाँ जी सर शुरुवात बहुत नर्वस हुई थी बहुत डरध था इस बात को लेकि जिन्दी बर यह लेए कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे पर थोड़ा सपोर्ट मिला और 2020 तक हम बहुत स्टरगल भी कर रहे थे लोग बहुत कम जुढ रहे थे बहुत सारे से लोग थे जो कि सपोर्ट नहीं कर पा रहे हमारे मुहीम को इतना सबज्ज़ भी नहीं दे रहे थे बट 2020 के बाद जब मन की बात में जिक्र हुआ उसके बाद बहुत सारी चीजे बदल गई मतलब पहले हम साल में 6-7 cleaning drive कर पाते थे दस cleaning drive कर पाते थे आज की डेट में हम डेली बेसिस पे 5 तन कच्रा इकठा करते हैं अलग अलग लोकेशन से मन की बात में जिक्र होने के बाद आप सर गलीव करें मेरी बात को कि मैं almost give up करने की stage पर था एक टाइम पर और उसके बाद फिर बहुत सारा बदलावाया है मेरे जीवन में और चीज़ी इतनी speed up हो गई थी जो चीज़ी हमने सोची नहीं सो आइम रिली थैंक्फुल की पता नहीं कैसे हमारे जैसे लोग को आप ढूंड लेते हैं कौन इतनी दूर दराग एरिया में काम करता है हमाले कि छेतर में जाके बैठके हम काम कर रहे हैं वहां पे आपने ढूंडा हमें हमारे काम को दुनिया के सामें लेके आए तो मेरे बहुत इमोशनल मोमेंट था तब भी और आज भी कि मैं हमारे देश के जो प्रथम सेवक हैं उनसे मैं बातीत कर पा रहा हूं मेरे लिए इससे बड़ी सोबागी की बात नहीं हो सकती प्रदीब जी आप तो हिबाले के चोटियों पर सच्चे अर्थ मैं साधना कर रहे हैं और मुझे पक्का विश्वास है अब आपका नाम सुते ही लोकों को याद आजाता है कि आप कैसे पहाडों की स्वचता अभियान में जुड़े हैं और जैसा आपने बताया कि अब तो बहुत बड़ी टीम बनती जा रही हैं और आप इतनी बड़ी मात्रा में डेली काम कर हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि आपके इन प्रयासों से उसकी चर्चा से अब तो कितने ही प्रवतार हुई स्वच्छता से जुड़े फोटो पोस्ट करने लगे हैं और अच्छी बात है आप जैसे साथियों के प्रयास के कारण बेस्टीज और बेल्ट ये लोगों कि भी रक्षार खो रही है और हिमाले का जो हमारा गर्व है उसको समालना सवारना वो सामान्यमान भी जूड़ रहा है प्रदीजी बहुत अच्छा लगा मुझे बहुत-बहुत धन्यबाद बहिया थैंक्यू सर्थ थैंक्यू सो मच जहिंद्ध साथियों आज देश में ट आप रखना बहुत जरूरी है यह टूरिजम इंडिस्ट्री की बहुत मदद करेगा परियटन में स्वच्छता के साथ साथ हमने इंक्रेडिबल इंडिया मुमेंट की भी कई बार चर्चा की है इस मुमेंट से लोगों को पहली बार ऐसे कितनी जगहों के बारे में पता चल हम 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जरूर जाना चाहिए और यह डेस्टिनेशन जिस राज्य में आप रहते हैं वहां के नहीं होने चाहिए आपके राज्य से बहार किसी अन राज्य के होने चाहिए ऐसे ही हमने स्वच्छ सियाचीन, सिंगल यूज प्लास्टिक और इवेस्ट जैसे गंबीर विशोव पर भी लगातार बात की है आज पूरी दुनिया परियावरण के जिस इशु को लेकर इतना परेशान है उसके समाधान में मन की बात का ये प्रयास बहुत अहम है साथियो मन की बात को लेकर मुझे इस बार एक और खास संदेश यूनेशको की डीजी ओद्रे औजुले का आया है उन्होंने सभी देश वाच्छों को सो एपिसोड के इस शांदार जर्ने के लिए शुपकामनाय दी है साथ ही उन्होंने कुछ सवाल भी पूछे हैं आये पहले यूनेशको की डीजी के मन की बात सुनते हैं नमास्टे, Excellency, Dear Prime Minister On behalf of UNESCO, I thank you for this opportunity to be part of the 100th episode of the Man Kibat radio broadcast UNESCO and India have a long common history We have very strong partnerships together in all areas of our mandate education, science, culture and information and I would like to take this opportunity today to talk about the importance of education UNESCO is working with its member states to ensure that everyone in the world has access to quality education by 2030 With the largest population in the world could you please explain the Indian way to achieving this objective UNESCO also works to support culture and protect heritage and India is chairing the G20 this year World leaders will be coming to Delhi for this event Excellency, how does India want to put culture and education at the top of the international agenda I once again thank you for this opportunity and convey my very best wishes through you to the people of India A bientôt, merci beaucoup Thank you Excellency I am happy to interact with you in the 100th Man Kibat program I am also happy that you have raised the important issues of education and culture साथियों UNESCO की DG ने Education and Cultural Preservation यानी सिक्षा और संस्क्रिती सम्रक्षन को लेकर भारत के प्रहासों के बारे में जानना चाहा है इस दोनों ही विशे मन की बात के पसंदिदा विशे रहे हैं बात सिक्षा की हो या संस्क्रिती की उसके सवरक्षन की बात हो या समवर्धन की भारत की यह प्राचिन परंपरा रही है इस दिशा में आज देश जो काम कर रहा है वो वाकई बहुत सरहानी है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हो या ख्षेत्रिय भासा में पढ़ाई का विकल्प हो एजुकेशन में टेक्रोर्जी इंटेग्रेशन हो आपके ऐसे अनेक प्रयास देखने को मिलेगे वर्षों पहले गुजरात में बहतर सिक्षा देने और ड्रोप आउट रेट्स को कम करने के लिए गुणोत्सव और साला प्रवेश उत्सव जैसे कारकम जन भागीदारी के एक अध्भूत मिशाल बन गए थे मन की बात में हमने ऐसे कितने ही लोगों के प्रयासों को हाइलाइट किया है जो निस्वार्त भाव से सिक्षा के लिए काम कर रहे हैं आपको याद होगा एक बार हमने ओडिसा में ठेले पर चाह बेचने वाले स्वर्गिया डीप प्रकास राव जी के बारे में चर्चा के थी जो गरीब बच्चों को पढ़ाने के मिशन में लगे हुए थे जारखन के गावों में डीजिटल लाइबरेरी चलाने वाले संजय कश्चप जी हो कोविड के दोरान एर लर्निंग के जरिये कई बच्चों की मदद करने वाली हैमलता एनके जी हो ऐसे अनेक सिक्षकों के उधारन हमने मन की बात में लिये हैं हमने कल्ट्रल प्रिजर्वेशन के प्रहासों को भी मन की बात में लगातार जगह दी है लक्सद्विप का कुम्मेल ब्रदर्स चलेंजर्स क्लब हो या करनाठका के क्वेम स्री ची कलाचेतना जैसे मंच हो देश के कोने कोने से लोगों ने मुझे चिठ्ठी लेकर ऐसे उधान भेजे हमने उन तीन कंप्पटिशन को लेकर भी बात की थी जो देशभक्ती पर गीत, लोरी और रंगोली से जुड़े थे आपको ध्यान होगा एक बार हमने देश भर के स्टोरी टेलर्स से स्टोरी टेलिंग के माध्यम से सिख्षा की भारतिय विधाओं पर चर्चा के थी मेरा अटूट विश्वास है कि सामुही प्रयास से बड़े से बड़ा बड़ाव लाया जा सकता है इस साल हम जहां आजहादी के अमरितकान में आगे बढ़ रहे हैं वहीं G20 की अत्रिक्स्ता भी कर रहे हैं यह भी एक वज़े हैं कि एजुगेशन के साथ साथ डायवर्स ग्लोबल कल्चर्स को समुरुद्ध करने के लिए हमारा संकल्प और मजबुत हुआ है मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे उपनिशदों का एक मंत्र सद्यों से हमारे मानस को प्रेणा देता आया है चरहईवेती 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 चलते रहो चलते रहो चलते रहो आज हम इसी चरहवेती-चरहवेती की भावना के साथ मन की बात का सोवा एपिसोड पूरा कर रहे हैं भारत के सामाजिक ताने बाने को मजबूती देने में मन की बात किसी भी माला के धागे की तरह है जो हर मन के को जोड़े रखता है हर एपिसोड में देशवासियों के सेवा और सामर्थ ने दूसरों को प्रेणा दी है इस कारकम में हर देशवासि दूसरे देशवासि की प्रेणा बनता है एक तरह से मन की बात का हर एपिसोड अगले एपिसोड के लिए जमीन तयार करता है मन की बात हमेशा सतभावना, सेवा भावना और करतव भावना से ही आगे मना है आजादी के अमरिक काल में यही positivity देश को आगे ले जाएगी, नई उचाई पर ले जाएगी और मुझे खुशी है कि मन की बात से जो शुरुवात हुई है, वो आज देश की नई परंपरा भी बन रही है एक ऐसी परंपरा जिसमें हमें सबका प्रयास की भावना के दर्शन होते हैं साथियों, मैं आज आकासवानी के साथियों को भी धन्यवात दूंगा जो बहुत धैरिय के साथ इस पूरे कारकम को रिकॉर्ड करते हैं वो ट्रांस्टेटर्स जो बहुत ही कम समय में बहुत तेजी के साथ मन की बात का विभिन्नक शेत्रिय भासों में अनुवात करते हैं मैं उनका भी आभारी हूँ मैं दूरदर्शन के और माई गौव के साथियों को भी धन्यवात देता हूँ देजबर के टीवी चैनल्स एलेक्ट्रोनिक मिडिया के लोग जो मन की बात को बीना कॉमर्सियल ब्रेक के दिखाते हैं उन सभी का मैं आभार व्यक्त करता हूँ और आखिरी में मैं उनका भी आभार व्यक्त करूँगा जो मन की बात की कमान सभाले हुए हैं भारत के लोग भारत में आस्था रखने वाले लोग ये सब कुछ आपकी प्रेणा और ताकत से ही संभव हो पाया है साथियों वैसे तो मेरे मन में आज इतना कुछ कहने को है कि समय और शब्द दोनों कम पड़ रहे हैं लेकिन मुझे विश्वात है कि आप सब मेरे भावों को समझेंगे मेरे भावनाओं को समझेंगे आपके परिवार के ही एक सदस्य के रूप में मन की बात के सहारे आपके बीच में रहा हूँ आपके बीच में रहूंगा अगले मैने हम एक बार फिर मिलेंगे फिर से नए विश्यों और नई जानकारियों के साथ देश वास्यों की सफलताओं को सेलिबरेट करेंगे तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए और अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार